अच्छा, बहुत सारे लोगों के साथ में ये शिकायत रहती है कि उनका जो मन है वो वर्तमान में नहीं रह पाता। अब मन प्रेजेंट में इसलिए नहीं रह पाता क्योंकि हमारे ब्रेन में कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो आपको प्रेजेंट में नहीं रहने दे रहे, और जब तक वो फैक्टर उपस्थित है, जब तक वो फोर्स अवेलेबल है जो आपको वर्तमान से डिस्ट्रैक्ट करता है, तब तक आप वर्तमान में नहीं रह पाएंगे। तो अगर हमें वर्तमान में रहना है, वर्तमान से जुड़ना है, वर्तमान का आनंद लेना है, क्योंकि वर्तमान में ही हमें अल्टीमेट जो हैप्पीनेस है वो मिलती है। जो हमारे दिमाग के अंदर जो खुशी के रसायन है ना, उनकी बरसात होती है, वो वर्तमान में ही होती है। तो अगर हम उस बरसात का आनंद लेना चाहते हैं तो हमें वर्तमान में रहना पड़ेगा। और वर्तमान में हम कैसे रह सकते हैं? जब हम उस फोर्स को हटा दें जो फोर्स हमें वर्तमान में नहीं रहने दे रहा। अच्छा, इस फोर्स को कैसे हटाएं? पहले हमें इस फोर्स को समझना पड़ेगा कि ये फोर्स है क्या। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं कि एक व्यक्ति है जिन्होंने मुझे बताया कि सर मैं पहले एकदम बढ़िया रह रहा था, ठीक था, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, लेकिन अभी काफी टाइम से क्या है कि मुझे बहुत ज्यादा बेचैनी सी रहती है, घबराहट सी रहती है, मैं अपने मोमेंट के अंदर कनेक्टेड फील नहीं कर पा रहा। मतलब मैं जो मेरी सराउंडिंग है ना, उस सराउंडिंग के साथ मैं जुड़ाव महसूस नहीं कर पा रहा। मेरी जो फैमिली है, मेरे जो माता पिता है, मेरी जो पत्नी है, मेरे जो बच्चे हैं, उन सब के साथ मैं जुड़ाव महसूस नहीं कर पा रहा। तो क्यों महसूस नहीं कर पा रहे, उसकी क्या वजह, वो समझना कि सर मैं एक स्पिरिचुअल जो लीडर है, जो आध्यात्मिक जो लीडर है, मैं उनको फॉलो करता हूं, तो मुझे कुछ लाइफ में प्रॉब्लम्स हुई तो उनकी बातों ने मुझे हेल्प किया। अब अगर किसी की बात आपको हेल्प करती है तो हमें लगता है कि ये बात सही है, अच्छा जो व्यक्ति बोल रहा है वो भी सही है, अच्छा वो व्यक्ति अब जो भी बातें बोलेगा इसका मतलब वो सारी बातें क्या है, सही है। हम धीरे धीरे इस तरह के क्या बनाने लग जाते हैं, कंक्लूजन्स बनाने लग जाते हैं। अच्छा, वो जो व्यक्ति बोल रहा है वो उसके केस में तो सही है, लेकिन उसकी सारी बातें आप पर लगती है या नहीं लगती है, ये प्रश्न का सवाल है, है ना, क्योंकि सारी बातें आपके ऊपर लागू नहीं होती। किसी पर्टिकुलर सिचुएशंस में कोई बात आपको अच्छी लग सकती है, सही लग सकती है, लेकिन ऐसा नहीं कि आपकी हर एक परिस्थिति में किसी की बोली हुई बात आपके ऊपर क्या होएगी, लागू होगी। अच्छा, मैं उनको सुन रहा था तो उन्होंने बोल दिया कि भाई इस संसार में कोई किसी का नहीं है, ना पत्नी तुम्हारी, ना पति तुम्हारे, ना माँ तुम्हारी, ना बाप तुम्हारे, ना बच्चे तुम्हारे, कोई तुम्हारा नहीं है, सब लोगों से भागो। तो अब वहां से मेरे अंदर यूं आ गया कि मेरे माता पिता मेरे साथ में इतना अच्छा मेरा उनका बॉन्डिंग है, मेरी पत्नी के साथ में इतना अच्छा बॉन्डिंग है, मेरे बच्चे के साथ में इतना अच्छा बॉन्डिंग है, लेकिन अब चूंकि मैं उनकी बातों को रियल मानता हूं, सच मानता हूं, तो मुझे लगता है कि इतने बड़े व्यक्ति ऐसी गलत बात थोड़ी बोलेंगे। और उसी दिन से मेरे भीतर ये कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो गया कि जो मेरी वाइफ है वो मेरी नहीं है, मेरे जो बच्चे हैं वो मेरे नहीं हैं, जो मेरे माता पिता है वो मेरे नहीं हैं, मैं इन सब लोगों के साथ में क्यों रह रहा हूं, मुझे तो इन लोगों को छोड़ देना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ मैं उनसे प्रेम भी बहुत करता हूं, वो भी मुझसे प्रेम बहुत करते हैं। अब इस चीज की वजह से अब दो चीजें एक दूसरे के अगेंस्ट हो रही है, एक साइड तो प्रेम है और एक साइड में ये थॉट, ये बिलीफ। तो इसकी वजह से क्या क्रिएट हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहा है। अब अगर हम चाहते हैं कि हम नॉर्मल रहे तो हमें इस कॉन्फ्लिक्ट को थोड़ा सा रिजॉल्व करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। बेसिकली यहां पर हमें सीबीटी का प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एक चीज बहुत अच्छे समझनी पड़ेगी कि सारी बातें जो है वो हमारे जीवन की सारी परिस्थितियों पे, दूसरों की बातें हमारे पर लागू नहीं होती। कोई व्यक्ति अगर किसी भी तरह की बात बोल रहा है तो वो उन परिस्थितियों में होता है, और उन परिस्थितियों में वो जो बोल रहा है वो जिस सिस्टम में रह रहा है वो उस सिस्टम के आधार पर वैसी बातें बोलता है। जैसे मान लीजिए कि कोई सन्यासी जिसने घर छोड़ दिया, जिसने शादी नहीं की, अब अगर वो बातें बोलेगा तो वो यही बोलेगा कि नहीं घर में रहना तो सब बेकार है, घर में क्यों रहते हो, घर में कोई किसी का नहीं है, तो वो ऐसी बातें बोलेगा। अगर मान लीजिए कि वो ऐसी बात नहीं बोल रहा तो लोग सीधा प्रश्न क्रिएट करेंगे कि अच्छा आप कह रहे हो कि लोगों के साथ में रहना चाहिए, घर में रहना चाहिए, लेकिन आपने तो घर छोड़ दिया, आपने घर क्यों छोड़ा? तो वहां पर उनके मन में कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा। तो उनके मन में कॉन्फ्लिक्ट पैदा ना हो उसलिए वो ऐसी बातें बोलते हैं। अच्छा, एक बात यहां पे ये भी बोलते हैं, जैसे मान लीजिए कि किसी ने शादी नहीं की तो वो यही तो बात बोलेगा कि नहीं शादी मत करो, क्योंकि अगर वो ये कहता है कि नहीं शादी करो तो यहां पर कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा, लोग प्रश्न पूछने लग जाएंगे कि अच्छा आपने तो शादी नहीं की और आप दूसरों को सलाह क्या दे रहे हो, शादी करने की सलाह दे रहे हो। तो जो जिस परिस्थिति में होता है वो उस परिस्थिति की बात करता है। अगर वो उस परिस्थिति के अगेंस्ट कोई भी बात करेगा तो उसके मन में, खुद के मन में क्या क्रिएट हो जाता है, कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है। इसको बोलते हैं कॉग्निटिव एसोनेंस और डिसोनेंस थ्योरी। एसोनेंस का मतलब क्या है कि जो आपकी सिचुएशंस है उन सिचुएशंस के अकॉर्डिंग बोलना, और डिसोनेंस का मतलब क्या है कि जो आपकी सिचुएशंस है उन सिचुएशंस के अगेंस्ट बोलना। अगर आप अपनी परिस्थितियों के खिलाफ बोलते हो, अगेंस्ट बोलते हो, तो आपके भीतर क्या क्रिएट होता है, कॉग्निटिव डिसोनेंस क्रिएट होता है। और ये कॉग्निटिव डिसोनेंस ये कॉन्फ्लिक्ट पैदा कर देता है, और कॉन्फ्लिक्ट पैदा करता है उसकी वजह से क्या क्रिएट हो जाती है, anxiety क्रिएट हो जाती है। तो जो भी स्पिरिचुअल लीडर है या जिसने शादी नहीं की तो वो उसी की तो बात करेगा, लेकिन उनकी जो बातें हैं वो आपकी परिस्थितियों पर लागू नहीं होती। आपका गृहस्थ जीवन, आपका लाइफ अलग है, तो आपके जीवन में अलग तरह की परिस्थितियां हैं, तो उन परिस्थितियों में अलग तरह के सिद्धांत होंगे, अलग तरह की बातें आपके ऊपर लागू होगी, उनकी बातें आपके ऊपर लागू नहीं होगी। जैसे अमेरिका का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इंडिया के अंदर लागू नहीं होगा, क्योंकि इंडिया की परिस्थितियां अलग है। अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन, अमेरिका की परिस्थितियां अलग है, इंडिया में इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन लागू होगा। उसी तरह से हम ये भी समझ सकते हैं कि जैसे बीकानेर की परिस्थितियां अलग है, हिमाचल की परिस्थितियां अलग है, राजस्थान की परिस्थितियां अलग है, तो वहां के जो लोकल लोगों का जो रहन सहन, जो कम्युनिकेट करने का तरीका है वो भी अलग है। एक जगह का तरीका दूसरी जगह पर लागू नहीं किया जा सकता, जनरलाइज नहीं किया जा सकता। लेकिन चूंकि हम फंस क्यों जाते हैं, हम फंस इस कारण से जाते हैं कि हमें कुछ बातें हमें मोटिवेट कर रही होती है उनकी। तो जब हमें कुछ बातें मोटिवेट करती है तो हमें यूं लगता है कि अच्छा ये बात सही है, अच्छा तो जो बोलने वाला वो भी सही है, अच्छा बोलने वाला सही है, इसका मतलब ये जो भी बोलेंगे वो सब कुछ सही है और वो सब कुछ मेरे ऊपर लागू होगा। अच्छा उनके सिचुएशंस के अकॉर्डिंग तो वो सही है, लेकिन आपकी परिस्थिति डिफरेंट है तो आपकी परिस्थिति के ऊपर वो लागू नहीं होता। इस चीज को हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा। आप गृहस्थ में हो, आप अपनी वाइफ के साथ में, आप अपने बच्चों के साथ में, आप अपने माता पिता के साथ में, उनके साथ में आपकी बॉन्डिंग है, तो यहां पर ये सिचुएशंस क्रिएट होती है, नहीं ये मेरे हैं, ये मेरे अपने हैं, तो ये चीज आपके जीवन के ऊपर लागू होता है। यहां पर जो सन्यासियों वाला कॉन्सेप्ट है वो लागू नहीं होगा, गृहस्थ में गृहस्थ का कॉन्स्टिट्यूशन लागू होगा। तो ये चीज हमें सही तरीके से अपने आप को बार बार एक्सप्लेन करनी पड़ेगी, अदरवाइज हमारे दिमाग का कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व नहीं होगा, ये ऐसे ही चलता रहेगा। तो आपका ब्रेन कंटिन्यूस क्या होता रहेगा, चलता रहेगा, ब्रेन चलेगा तो फिर एंजाइटी कंटिन्यूसली बनी रहेगी। तो हमें यहां पर बार बार अपने आप को ये चीज एक्सप्लेन करना पड़ेगा, सीबीटी का प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे YouTube channel D R K T V को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों हम लोगों ने जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, चाहे वो एंजाइटी का हो, panic का, ओवर थिंकिंग का हो, नेगेटिव थिंकिंग का हो, ओ सी डी का हो, इन सब चीज़ों को हम कैसे पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं, इसके ऊपर हमने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा वर्कशॉप लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसकी हेल्प से आप अपनी इन साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से खत्म करने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।